दोस्तों ये करना क्यों है? ये डबल बोनस हमको क्यों करना है? पहले ये हमको समझना है. जो कि ये अपरचुनिटी, ये आउसर हमको बार-बार नहीं आएगा. हमारा जीत इसी में है कि हम निगेटिविटी में से पोजिटिविटी के स्थार से निकाल के लागते हैं. तो सब कर दिखाना है कि डी एक्सेन बिजनेस लॉक डाउन में भी चलता है, बनकी ज्यादा चलता है, यह केवर इस महिने की इंकम के लिए नहीं, यह फ्यूटर का प्रूफ होगा, एक साल, दो साल, चार साल, दस साल बाद भी यह जो घटा-घटी है, हमें प्रूफ करूफ में कर सकते हैं, कि इस तारिक से इतारिक तक पूरा दा पूरा लॉक डाउन था, और इस समय में भी हमने बिजनेस किया है, हर आजमी इस तलास में है, कि ऐसा कौन सा बिजनेस करें, जो सौक प्रूफ हो, जो कोई भी जटके को जहेल सके, और यह प्रूफ दिखाने में काम आएग कि एकई विजनेस वह है, वह है डियेक्शन बिजनेस चो किसी भी तरह से कभी भी चिया जा सकता है, पुछे गालों कि ऐसा क्या है डियेक्शन बिजनेस में, अभी कोरोना है, करोना का एक यह उताय है, कोई दूसरा उताय नहिए, कि बुस्क आर इम्योन सिस्टम, आप मारा जितना भी प्रोड़क्ट में उसका भी रिलेशन ही है, जाहे वो अर्जीटीर हो, जाहे नोनीडी हो, जाहे श्वायरू लिना हो, जाहे कॉर्ड़ी से कॉपी हो, टीनी की हो, जीटमी करीज हो एक ही तिक परिए है इम्मुनिटी को इम्प्रूव करने के लिए. इसलिए पुरी उम्मीद है कि अब हमारा बिजनेस दुगनी दस्तार से चलेगा अभी इसके लिए दुगना बिजनेस करने के लिए ये इस तरह से नहीं हो जाएगा कोई घर बैठेक रहाग नहीं आने वाला है कि आप हमको अपना प्रोड़क्त दे दिए हमको अपना युमिलिटी बढ़ाता है हमको पुरा योजना बद तरीके से इसको काम करना होगा क्या करना पड़ेगा कैसे करना पड़ेगा कब करना पड़ेगा दोस्तों सबसे पहले हमको एक चीज देखना है कि हमारा बिजनस कहां कहां से आता है पुरा जो हमारा गुरूप पीप होता है उसमें कहां कहां से हमारा बिजनस आता है पहला होता है हमारा अपना खुद का पीप दूसरा होता है हमारे टीम में एक्टिव डिस्टिब्यूटर होते हैं सेमी एक्टिव डिस्टिब्यूटर होते हैं इनक्टिव डिस्टिब्यूटर होते हैं एक्टिव जो हर मेले में अपना मिनिमम क्वालिफिकेशन पुरा करते हैं qualification क्या है? 25% ये minimum qualification है इसको पुरा करते हैं semi-active कौन से हैं? जो कभी करते हैं, कभी नहीं करते हैं कभी qualify करते हैं, कभी 35% के नीचे भी नहीं करते हैं ये actually semi-activity है ये हमारे reliable user है इनने हमें बहुत सम्माल की industry कोनों से लेख रहा है क्यों आज reaction industry का business इनके बल पर चलता है हम सब लोगों की team में ऐसे बहुत से लोग होंगे किसी ने 400 PV बनाया, किसी ने 500 PV बनाया, किसी ने 900 PV बनाया, मैं देखता हूँ किसी किसी ने 990 PV बनाया उसको bonus की चिंता नहीं है उसको केवल एक बात की चिंता है मुझे डी action का product यूज करता है दोस्तों ये हमारी बहुत बड़ी खुबसूरती है, ये कुछ network marketing में मैं जुआइन तो नहीं किया था, किसी ने गल्ती से अपना password दिया था मैं check किया कि इसके यहाँ reuse कितना है, तो मैं देखा reuse is zero है हमारे यहां कि और पैसा कमाने के लिए हमारे यहां लोग यूज करने के लिए आता है वही है semi-active distributors एक और स्रेणी है in-active distributors जो बिलकुल कभी भी पीवी अपना करते ही नहीं और पाँचवाँ बिजनस हमारे आता है new joining इसके लिए क्या क्या करना पड़ेगा कैसे करना पड़ेगा इसके हम पूरी योज़ना बनाएंगे तो सबसे पहला काम क्या है कि हमें एक list बना करके तयार करना होगा यह list और planning और goal अगर हमारे पास है किसी भी building को बनाना है सबसे पहरे उसका नक्सा बनाना है यह नक्से को हम आज ही से अभी से इस मीटिंग के खतम होने के बाद कुरंट से बनाना सुन दरीगे क्या चीज कि हर आदमी को मालूम है active distributor, semi-active distributor और in-active distributor in-active distributor का पता हमको नहीं होता है कौन है क्योंकि वो contact में नहीं रहते हैं लेकिन आज समय आगया कि in-active distributor को या तो semi-active बनाया जाया या इसको active distributor बनाया जाया इससे बढ़िया समय भविस्य में भी कभी नहीं आएगा कि कत्तिस महीं के बाद ये समय मुझे नहीं उमीद है कि फिर दुबारा लाइक में कभी मिलेगा अभी हमको जो मौका मिला है redemption का आज हमको 5 साल के बाद 5 साल से भी जाए 5 साल के बाद मिला है ये बहुत बड़ा offer है दोस्त तो e-world की मदद से पहले generation सारे लोग ऐसे मनेगा पहले generation का बहुत आसान है e-world खोलिये specific search में इसको निकाल लीजिए इसको निकालने से आपको पता चल जाएगा हमारे first generation में कौन-कौन लोग ये सबसे ज़रूरी है first generation को active करना यही वो समय है जब हम first generation को active कर सकते हैं यही वो समय है जब हम उनको बता सकते हैं community का business बहुत ज़्यादा चलने वाला है हमारी अगर इस समय से हम कुछ लोगों को भी active कर लते हैं सारे लोग नहीं होंगे law of average यहां काम करेगा लेकिन निस्चित रुप से सब हम 10 लोगों पर काम करेंगे 10 लोगों से बात करेंगे एक या दो जरूर active हो सकते हैं इस पर हमको इस महिने में जरूर प्रयास करना चाहिए जिस समय रिडमसं का offer आया था उसी समय मुझे सबसे ज़्यादा जो volume आने की उमीद है इसी inactive distributor और semi-active distributor से आने की उमीद है इस पर बहुत focus करने की ज़ुबरत है अगर हमारा firm में कोई distributor है जिसके पास even नहीं निकाल पाता है आज हमारे डूट से रोस्ट कि हम उसको अपने से खुद से निकाल कर रहे किसी का भी निकाला जा सकता है उसका ID नमबर मालू होड़ा OPS का जो system है Evalet से PV report इसमें भी निकाल सकते है लेकिन थोड़ा सा फर्क है फर्क क्या है कि sponsor का नाम इसमें नहीं आता है उसमें sponsor का नाम आता है लेकिन चुकि हम किसका निकाल रहे है हमको मालूम है इसमें sponsor का नाम नहीं आए तो भी कोई फर्क नहीं परता है अब जो हम list मिनाएंगे उसमें active distributor को तीन स्रेडी में बाटेंगे पहला कौन है पहला है highly motivated जैसे मेरे ख्यार से जितने लोग अभी इस मीटिंग में सामील है वो highly motivated वो बारह मैने का offer redeem कराने के लिए 12,000 के वर नहीं करेंगे वो 24,000 करेंगे, 30,000 करेंगे 40,000 रुटे का product लेंगे क्यों हर मेने हमको उतने product का 10% रेडियम करा सकते हैं दूसरा जो केवल 12 मेने के लिए आएंगे हमको अपने हर distributor से केवल एक ही सवाल पूछना कोई दूसरा सवाल पूछना ही नहीं है कि आप 12 मेने वाले में रहेंगे कि 6 मेने वाले मेने जो active distributor कोई भी 6 मेने में रहने के लिए तयार रहें मैं अपने टीम कान बह बता रहा हूँ मैंने कितने लोगों से बात किया है तारे लोग कहते हैं एकी जवाद देते हैं कि सर 6 मेना वाले में क्यों रहेंगे हम तो 12 मेना वाले में रहेंगे एक आज भी भी नहीं बोला अभी दर कि हम छे महने वाले इस लिए इस तरह से सवाल अगरम करेंगे कि आप बारह महना रिडमसन लेगे या छे महना लेगे हर कोई बारह महना लेगा उसके बाद हमारा बेस्ट आता है न्यू ज्वाइनिक हम लोग सब कोई अपना अपना टार्गेट बनाएंगे कि न्यू ज्वाइनिक से अभी समय है इम्मुनिटी का टाइम है हम कितना इम्मुनिटी की बात करेंगे कितना लोगों को अपने नए लेग में ला सकते हैं अपना नया लेग हो चकता है इनके पास जन्रेशन में कौन लोग है यह हम निकाल कर दे सकते हैं अपने का थोडा मास्टर भूना होगा उसमें इवर्ड में सब कुछ निकलता है और हमारे टोटल नॉन इस्टार टीम में इस तरह के कितने लोग हैं. Just our Semie Active Distributors which is in our first generations, वो हमारे past generations में in our first generation में कितने लोग हैं, इस की भी umको list बनानी हैं, जो नहीं निकाल पाए, senior को help करना है, क्या check करना है? हम अपना PV सबसे पहले आज decide करना है इस meeting के बाद इस मेने में हम अपना PV कितना बनाएगा active distributor सारे active distributor को कितना अपना PV बनाएगा semi active और in active एक ख़जार PV भी बनाएगा यहीं से बहुत बिजनेस आने की मुझे उमिद प्लस new joining यह new joining भी अभी विष्टम लोग के बाद सबके बाद है अभी immunity का बात करने की जुरत है और immunity की बात करेंगे तो लिष्टी तुरुपन बिस्निस बढ़ेगा और company ने एक condition लगाया है इस offer का लाब लेने के लिए आपको इस gate से entry करना पड़ेगा वो बिना entry जो इंट्री नहीं करेंगे वो बाहर खड़े रह जाएंगे जो इंट्री करेंगे उन्हीं को इस offer का मज़ा मिलेगा वो condition क्या है एक हजार PB मही इसको हम टूल की तरह इस्तेबाल करें हमारे जित्तेजरी कमसे किम सेमी एक्टिव डिस्टिब्यूटर है और दूसरी बात कि जो इनक्टिव है उसमें से अगर दस इनक्टिव लोगों से हम बात करते हैं एक या दो निष्टित रूप से आई इसके बात हमको अपने एक टार्गेट सेट करना हो हर पांच दिन का टार्गेट मैंने अपने हिसाब से लिखा है 12 माई, 17 माई, 22 माई, 23 माई, 31 माई ये हर पांच दिन का टार्गेट है लास्ट वारा चार दिन दा के बाद अब टाइम कम है इसको आप अपने हिसाब से वो टार्गेट बढा सकता है लेकिन एक डेट फिक्स करना हुआ किस दिन हम अपना हाइस जनवरी का, फर्वरी का, मार्च का, अप्रील का क्या चीज? PPPV, PGPV, DGPV और Total Group PB ये चारो महिने का जनवरी, फर्वरी, मार्च, अप्रेल हम नहीं नोट करेंगे नोट करके जो हाइस फोगाउट को तूने करेंगे और अपना तारीक खुद का तै करेंगे 100% किस दिल करेंगे और सबसे पहले है अपना खुद का पर्सनल PB हम 100% किस दिल करेंगे PGPV हम अपना 100% किस दिल करेंगे DGPV तैमन के लिए है ये के वल हम अपना 100% किस दिल कुरा करेंगे और टोटल ग्रूप ते भी हम 100% किस दिन पूरा करेंगा, उसके अबाद ही 125, 150, 175, 200%, पुई ज़रूरी नहीं कि मैं 200% पोलना हूँ, तो सबकुर 200% करना है, लेकिन दोस्त कोशिस करना है, फारना नहीं है. कैसे होगा, उसका आखरी में मैं आपको एक छोटा सा बताऊंगा, उससे होगा. हर पांच दिन के टार्गेट में हमको हर आदमी का, हर एक्टिब डिस्टिबूटर का ये टार्गेट सेट कराना है, नियो इस्पॉंसर ही कितनी होगा. कितने लोगों को एक्टिब करताएंगे, उसमें से मैं समझता हूं कि साथे लोगों को एक्टिब करा जासे का ये पांस दिन कि लिष्ट सब के पास है हर आदमी के पास कम से कम 30-40 स्पॉंसर किया ही है हर आदमी ने और 200, 300, 400 तक ये लिष्ट है 300 तक कि लिष्ट मैं कल देखाऊ महिला आई जी कि मेरा लिष्ट कैसे मिलगा मैं लिकार्दर देशता हूं तो 300 लोगों के उसके देशते अगर बचे हुए समय में हम डेली अगर 10 लोगों से भी बात करते हैं क्या एक आदमी रोज नहीं तयार हो और मैं पाँच दिन में एक आदमी के बात करता हूं कि पाँच दिन में कम से कम एक आदमी को इन एक्टिव डिस्टिबूर्ट को एक्टिव नहीं करते हैं अंत में मेहनत वो सुनारी चावी है जो बंद भविस के दरवाजे भी खुण देती है कि दुगनी बोनस के लिए हम अगर बोनस को दुगन करना चाहते हैं तो अपने माइंड में डालना पड़े है कि हमको 31 तारीक तक मेहनत भी दुगना करना है किसान के बीज डाल देने से क्योर फसल तयार नहीं होती है किसान का पसीना से जब उस खेत की सिचाई होती है तब फसल तयार इस दुगना बोनस को दाले के लिए हम पूरी मेहनत करने के लिए तेयार हो जाएं और मेहनत क्या करना है हमको हल नहीं चलाना है हमको मट्टी नहीं कोड़ना है हमको केवल मुबाइल से बात ये बात करके हम बहुत बड़ा बिजस खड़ा कर सकते हैं दोस्तों ये कुछ है नहीं प्रवाइब दूना बोनस लाना है, तुनने में थोड़ा कठील लगना है, लगता है बहुत बड़ा टार्गेट है, लेकिन एक बार इसका हावसला बखीजिए, एक बार मन बनाईए कि हमको दूना बोनस लाना है, और जब हावसला बना लिया, उटी उडान का, फिर देखना पजूल है, गदास मान का, मैंने आज एक वीडियो, लगबत बी एक्शन के जितने भी कॉंटेक्स और ग्रूप मेरे पास है, मैंने सब में भेजा है, क्यों? इस वीडियो से मैं खुदी मोटीवेट हूँ, आज ही मुझे मिला है, और आज ही मैंने भेजा है सब को, ये कॉ करें और उसके तुछनत बाद आप इसको इस्तेमाल करें, अच्छा अच्छा महसू veto करें, भगवान भी जिस Ama जुन नहीं हो जुडू अपको बनाया है, लिजको भी आपको बनाया है, जिसको भी आपतु जब भी आए हयो, जस दिन जो जो आपको मिला है, जो जो अच्छे पला है, उनको याद कीजिए और भगवान को उसका धन्यवाद देजिए, आपके जीवन में वो अच्छे पला है, उसके बाद आँख बसंद दर के फील कीजिए, ना केवल आपका, बलकि D.A.C.N. के हर डिस्टिबूटर का बोनस मई के महिना में दुगना आने जा रहा है, दोस्तों, इसी वीडियो से आज मैं सिखा हूँ, हमारे पढ़ाई का जो तरीका है, वो गलत है, हमको फस्ट आना है बाती दुनिया को सेकल करना है, लेकिन D.A.C.N. में ऐसा नहीं है, हम सब कोई एक नंबर पर आ सकते हैं, सब कोई क अगे साम उसको आते रहे हैं, कभी अपने लिए, कभी अपनों के लिए, गुड बारिंग